आपका स्वागत है आज हम बालों के बारे में बात करने जा रहे हैं हर किसी के बाल होते हैं लेकिन क्या आप जानते हैं कि इन बालों के बारे में कुछ दिल्चस्प तथ्य भी हैं जो आप शायद नहीं जानते होंगे इस वीडियो में हम बालों के बारे में शीर्ष साथ मज़ेदार तथ्यों पर चर्चा करेंगे हम किसी व्यक्ति के सिर पर बालों की ओसत संख्या से लेकर दुरलब बालों के रंग तक सब कुछ कव करेंगे इसलिए यदि आप बालों के बारे में और अधिक जानने के लिए उत्सुख हैं तो देखते रहिए लेकिन इससे पहले की हम शुरू करें प्रिपिया इसे लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और सत्व्यक्ति के सिर्पर एक लाइक से एक लाइक पचास हजार बाल होते हैं ये बहुत सारे बाल है जरा सोचिये कि इस समय आपके सिर्पर कितने बाल है ये संभवता है आपके विचार से कहीं अधिक है और क्या आप जानते हैं कि आपके सिर्पर बालों की संख्या वास्तव में समय के साथ बदल सकती है उदाहरन के लिए यौवन के दौरान आपके बालों की व्रिधी बढ़ जाएगी और जैसे जैसे आपकी उम्र बढ़ेगी आपके बालों का विकास धीमा हो जाएगा आपके सिर पर बालों की संख्या के बारे में कुछ अन्य रोचक तथे जान लीजिए आपके बालों के रोमों का घनत्व आपके सिर पर बालों की संख्या को भी प्रभावित करता है औसत व्यक्ति प्रति दिन लगभग 100 बाल खोता है बालों का ज़ड़ना उम्र बढ़ने का एक स्वाभाविक हिस्सा है लेकिन ये चिकित्सिय स्थितियों, तनाव और दवाव के कारण भी हो सकता है आपके सिर पर बाल प्रती मा लगभग 0.5 इंच बढ़ते हैं ये उतना तेज नहीं है जितना आप सोच सकते हैं लेकिन फिर भी ये काफी प्रभावशाली है इसका मतलब है कि आपके बाल प्रती वर्ष लगभग 6 इंच बढ़ेंगे और यदि आप वास्तव में धहर्यवान हैं तो ये 6 फीट से अधिक लंबा हो सकता है आपके सिर पर बाल आपके शरील के अन्य हिस्सों के बालों की तुल्ना में तेजी से बढ़ते हैं आपके सिर पर बाल तीन चरणों में बढ़ते हैं एनाजेन, विकास, केटाजेन, प्रतिग्मन और टेलोजेन एनाजेन चरण सबसे लंबा चरण है और इस चरण के दौरान आपके बाल सबसे तेजी से बढ़ते हैं केटाजेन चरण एक छोटा चरण है और इस चरण के दौरान बाल फूप सिकुडने लगते हैं सेलोजन चरण सबसे छोटा चरण है और इसी चरण के दोरान बाल जड़ते हैं रिकॉर्ड के मताबिक सबसे लंबे बाल रखने वाली महिला चीन की जी क्यूपिंग थी उनके बाल 18 फीट लंबे थे उन्होंने 40 साल से अधिक समय तक अपने बाल बढ़ाए उन्होंने 2004 में सबसे लंबे बालों का विश्व रिकॉर्ड तोड़ा बालों का सबसे दुरलब रंग लाल है दुनिया की केवल एक प्रतिशत आबादी के ही बाल लाल है ये बहुत दुरलब है लाल बाल एक अप्रभावी जीन के कारण होते है इसलिए ये अन्हे बालों के रंगों की तरह आम नहीं है लेकिन ये बहुत खूब सूरत भी है लाल बाल तवचा कैंसर और हृदे रोग जैसी कुछ चिकित सी इस्थितियों के उच्छ जोखिम से भी जुड़े होते हैं झाल जब प्रावी जैसी जोगज़े है बाल अधिकतर केराटिन से बने होते हैं, वही प्रोटीन जो आपके नाखून और त्वचा का निर्मान करता है केराटिन ने एक बहुत मजबूत प्रोटीन है, यही बज़य है कि बाल इतने तिकाव हो सकते है केराटिन बाल, नाखून और त्वचा का मुख्य घटक है केराटिन एक बहुत मजबूत प्रोटीन है, यही बज़य है कि बाल इतने तिकाव हो सकते है केराटिन अमीनो एसिट से बना होता है केराटिन का उत्पादन बाल कूप में कोशिकाव द्वारा किया जाता है केराटिन प्रोटीन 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 है बाल मुंडवाने के बाद वापस उप सकते हैं, लेकिन वे पतले और हलके हो जाएंगे ऐसा इसलिए है क्योंकि शेव करने पर बालों के रोंग शतिग्रस्थ हो जाते हैं जो बाल वापस उगेंगे वे पतले और हलके होंगे क्योंकि वे नई कोशिकाओं से बने होंगे शेविंग के बाद जो बाल वापस उगाएंगे उनका रंग वही होगा जो शेव किये गए बालों का होगा शेविंग के बाद जो बाल वापस उगाते हैं उनकी बनावट शेव किये गए बालों जैसी ही होगी शेविंग के बाद जो बाल वापस उगेंगे उनकी लंबाई शेव किये गए बालों के समान ही होगी शेविंग के बाद जो बाल वापस उगाते हैं वे सूरज की रोशनी के प्रती अधिक समवेधनशील होगे बालों का उप्योग लोगों की पहचान के लिए किया जा सकता है आपके सिर पर बालों के रोमों का पैटन आपकी उंगलियों के निशान की तरह आपके लिए अध्वितिय है यही कारण है कि बालों का उप्योग पोरिंसिक पहचान के लिए किया जा सकता है यदि अपराद स्थल पर बालों के सबूत हैं तो इसका उप्योग संदिग्द की पहचान करने के लिए किया जा सकता है आपके सिर पर बालों के रोमों का पैटन आपके लिए यूनिक है बालों के जल जाने या ख्षतिक रस्थ होने पर भी लोगों की पहचान की जा सकती है बालों का उप्योग लोगों की पहचान करने के लिए किया जा सकता है भले ही अफराद किये हुए कई साल हो गए हो तो ये थे बालों के बारे में शीष साथ मज़ेदार तथ्य हमें आशा है कि आपको इन आश्चरे जिनक तथ्यों के बारे में और अधिक जानने में आनन्द आया होगा इस तरह के और वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले और इस वीडियो को अपने दोस्तों और परिवार के साथ शेयर करें और यदि आपके पास बालों के बारे में कोई मज़ेदार तथ्ये हैं तो उन्हें नीचे टिपणी में हमारे साथ शेयर करें ऐसे ही और भी अधिक आकरशक तथ्यों के लिए हमारी अफिशल वेबसाइट फैक्टोवर डॉट कॉम को विजिट करना न भूले देखने के लिए धन्यवाद